तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राहुल कुमार। आज के इस वीडियो में एक आप लोगों को खुशखबरी देने वाले हैं। जितने भी लोग बीएसएससी सेकंड इंटर लेवल की तैयारी बहुत दिन से कर रहे हैं उनके लिए बेहद ही खुशखबरी है, क्योंकि रेलवे का जो वैकेंसी है लगभग ग्यारह हज़ार समथिंग का नोटिफिकेशन आउट हो गया है। कुछ दिनों के बाद फॉर्म फिल करना स्टार्ट हो जाएगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहना। नेक्स्ट स्टेप क्या क्या होगा वो आपको डिटेल्स में बताएंगे और क्या क्या बातों पे आपको ध्यान करना है वो भी आपको बताएंगे, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि इस वाले एग्जाम में दौड़ वौड़ होता नहीं है, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट है तो टाइपिंग आपको जानना जरूरी होगा। कुछ पोस्ट के लिए अलग अलग मेडिकल ग्रुप होता है, ठीक है। मतलब किसी में मान लो कलर विजन है तो चलेगा, कलर विजन नहीं है तो चलेगा। किसी में आप, आपका आई साइट थोड़ा ज़्यादा खराब है तो वो चलेगा। किसी पोस्ट पे आई साइट आपको अच्छा चाहिए, ठीक है। जहाँ रनिंग जो भी पोस्ट होगा, फॉर एग्जांपल स्टेशन मास्टर हो गया या फिर गुड्स गार्ड हो गया, तो ये सब के लिए आपका आई का स्टैंडर्ड ठीक ठाक चाहिए, ठीक है। बाकी बात जहाँ पे ऑफिशियल जॉब है, जैसे जूनियर कम टाइपिस्ट, ये सब ऑफिशियल जॉब है, सीसीटीसी, ये सब में आपको उतना आई साइट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी बात एज एज जो है होने वाला है अठारह से तीस अंडर ग्रेजुएट का, और ग्रेजुएट वाले का अठारह से तैंतीस ईयर, ठीक है। बाकी बात ओबीसी और एस सी को तो अलग से तीन साल का और पाँच साल का फ़ायदा मिलता ही मिलता है। फॉर्म फिल करने में लगभग पाँच सौ रुपये अभी स्टार्टिंग में लगेगा, लेकिन बाद में वो आपको चार सौ रुपया रिटर्न कर दिया जाएगा, ठीक है। तो सीट की बात कर ले तो अंडर ग्रेजुएट लगभग पैंतीस सौ के लगभग सीट है, और उस ग्रेजुएशन में लगभग आठ हज़ार समथिंग का सीट है, ठीक है। ग्रेजुएशन पोस्ट अगर आपको मिलता है तो लगभग छियालीस सौ ग्रेड पे का नौकरी रहेगा, बहुत बहुत अच्छा जॉब है, ठीक है। और अगर अंडर ग्रेजुएट रहे, रहेंगे मतलब ट्वेल्थ लेवल का, तो उन्नीस हज़ार नौ सौ से स्टार्ट है। तो उन्नीस हज़ार नौ सौ वाले में भी बिहार के किसी भी से पाँच से सात हज़ार रुपया हमेशा ज़्यादा ही रहेगा उसका सैलरी, और साथ में बहुत सारा अदर फैसिलिटीज़ है। रेलवे का सबसे अच्छा चीज़ ये है कि इसमें फैसिलिटी बहुत ढेर सारा है, ठीक है। इसमें आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेज है, साथ में ट्रेन का ट्रैवलिंग का आपको बहुत सारा फैसिलिटी है। दूसरा बात मेडिकल सुविधा है, ठीक है। मान लो किसी और जॉब में आपको दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार रुपये हर मंथ एक्स्ट्रा ही सैलरी मिलेगा, लेकिन इसमें क्या है कि मेडिकल सुविधा है जो कि आपको बहुत फ़ायदा देगा, ठीक है। और फॉर्म फिल करना आपका स्टार्ट हो जाएगा तेरह चौदह सितंबर से, चौदह या पंद्रह सितंबर से स्टार्ट होगा, लास्ट होगा थर्टीन अक्टूबर तक का, ठीक है। तो इसमें इस बात का ध्यान देना है जितने भी ओबीसी कैंडिडेट हैं या और भी जो जिनको कि कुछ स्पेशल फ़ायदा लेना है या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, तो उनको करना क्या है कि आपको जैसे ओबीसी सर्टिफिकेट वाले हैं उनको जो क्रूशियल डेट है, क्रूशियल डेट क्या होता है, लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन, मतलब तेरह अक्टूबर से पहले तक आपका ओबीसी सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। अगर कुछ साल पुराना है, दो साल एक साल पुराना है, तो उसको रहने दो, फिर से एक नया आप अभी बनवा लो। अभी आपके पास लगभग एक महीना टाइम है, एक से डेढ़ महीना टाइम है, आप आराम से बनवा सकते हो। नहीं तो बहुत दिक्कत होगा, क्योंकि ऊपर से ही आदेश है कि किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट में, मतलब ओबीसी या एससी एसटी या किसी भी सर्टिफिकेट में थोड़ा सा भी क्रूशियल डेट के बाद इधर उधर का रहेगा तो आपको डायरेक्ट रिजेक्ट करेगा। अब ये भी नहीं है कि आपको जनरल के कोटा में डाला जाएगा, नहीं, अगर ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको डायरेक्ट रिजेक्ट किया जाएगा। ईडब्ल्यूएस के साथ भी वही है कि ईडब्ल्यूएस का तो इनकम सर्टिफिकेट और वो सर्टिफिकेट बनता है जिसमें कि फाइनेंशियल ईयर को देखा जाता है। तो अगर इस फाइनेंशियल ईयर का है तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी बात अगर नहीं तो फिर आपको दिक्कत हो सकता है, ठीक है। अगर अभी तक आप नहीं बनवाए हो तो बनवा लो।
Same S C S T P W D जो भी कैंडिडेट है उनको इस बात को ध्यान करना होगा। साथ में ग्रेजुएशन जो है, एज का जो क्राइटेरिया है वो आप लोग भी जानना चाह रहे होंगे कि कितने, कब तक के मतलब कितना एज वाला फॉर्म फिल कर सकता है या कब तक उसका एज कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है, अठारह से तैंतीस साल। तो वो लगभग आपको नोटिफिकेशन में दे दिया है, वो नोटिफिकेशन आप देखोगे तो आपको सब समझ में आराम से आ जाएगा, वो आपको स्क्रीन पे हम दिखाएंगे। तो आप लोग तैयार हो जाओ। एग्जाम जो है पीटी मेंस मतलब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, C B T one, C B T two होगा, फिर उसके बाद टाइपिंग होगा, ठीक है। जिस पोस्ट के लिए, कुछ पोस्ट के लिए साइको भी होता है तो साइको भी होगा, ठीक है। और इस एग्जाम में, रेलवे के एग्जाम में सबसे अच्छा चीज़ ये है कि लोग कहीं पे किसी भी डिवीज़न में अलग अलग सीट है, किसी भी जोन में अलग अलग सीट है, तो वहाँ पे अगर वैकेंसी फिल नहीं होता है तो उसके लिए फिर नेक्स्ट लिस्ट निकाली जा रही जारी किया जाता है, वेटिंग लिस्ट जारी क्लियर किया जाता है। लेकिन और किसी एग्जाम में ऐसा नहीं होता, और कोई भी एग्जाम बिहार का हो या और कहीं का भी एग्जाम आप दोगे तो वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं होगा करता है, ठीक है। जो एक बार सीट दे दिया तो दे दिया, क्योंकि इसके पहले जो एग्जाम रेलवे का हुआ था, अभी भी हमारे बहुत सारे मित्र का जो वेटिंग क्लियर कर रहा है, तो बहुत सारे एएसएम बन गए, गुड्स गार्ड बन गए, इस तरह से हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग इस एग्ज़ाम को अच्छे से तैयारी करो। दो बीएसएससी की तैयारी की हो तो आपका तैयारी तो अच्छा हो ही गया होगा, ठीक है। बाकी बात लगभग पैटर्न वै, वैसा ही रहता है। इसमें है क्या, तीस नंबर का आपको रीजनिंग रहेगा, तीस नंबर का आपको मैथ रहेगा, चालीस नंबर का जीके रहेगा। चालीस नंबर के जीके में ही साइंस रहेगा और करंट रहेगा और जीके रहेगा, ठीक है। तो तैयारी देखो आपको हो ही रहा है, बहुत दिन से आप रीजनिंग बना रहे हो, मैथ ही बना रहे हो। कट ऑफ इसका जो है ज़्यादा नहीं जाता है, नॉर्मलाइज करके इकहत्तर बहत्तर जाता है। तो आप सोचो कि साठ पैंसठ क्वेश्चन अगर आपका सही हो जाएगा तो आपका सिलेक्शन होने का चांसेस बढ़ जाएगा। एक चीज़ इसमें यह है कि अगर आपको टाइपिंग थोड़ा सा और सब एग्जाम से थोड़ा सा टफ रहता है, ठीक है। बाकी बात साइको एक अलग से रहता है, तो अगर साइको पास करोगे तो एसएम गुड्स गार्ड में जिसका होता है उसके लिए उसके लिए आपको एक बार साइको देना पड़ेगा, ठीक है। तो साइको का भी तैयारी, वैसे साइको कोई बड़ा चीज़ नहीं है, पाँच छः दिन में पटना में आप जाओगे तो छः दिन का मात्र क्लास रहता है, तीन हज़ार लेता है। छः दिन में स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि कैसे क्या बनेगा, लेकिन छः दिन में आप सीख जाओगे। उसके बाद दस पंद्रह दिन और प्रैक्टिस करोगे तो आपका हो जाएगा। अगर आपका होता है ग्रेजुएट लेवल में जिसमें कि, तो साइको का जरूर एग्जाम, मतलब साइको के प्रैक्टिस के लिए ज़रूर पटना चले जाना, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि इस वाले में तो हाइट वाइट कुछ खोजता नहीं है, तो इसमें कोई एक्सक्यूज़ आपके पास है नहीं। जैसे बिहार एसआई हो गया, बिहार पुलिस हो गया, तो बहुत सारे एग्जाम में हाइट खोजता है तो उससे दिक्कत होता है, तो इस वाले में तो खोजता नहीं है। तो आप लोग जो है अच्छे से तैयारी करना स्टार्ट कर दो। तैयारी में बुक अगर आपको लेना है तो प्रीवियस ईयर बुक ले लेना। हमेशा से हम स्टार्टिंग से बोल रहे कि रेलवे का घटना चक्र आता है वो जरूर ले लेना, वो आपको बहुत फायदा करेगा। रेलवे का घटना चक्र को बहुत अच्छे से पढ़ो। एसएससी का भी घटना चक्र आपको मिलता है तो वो भी ले लो। दो एग्जाम का जो बेसिक एग्जाम है, जो मेन एग्जाम जो कंडक्ट कराते हैं उसका क्वेश्चन रखो, ठीक है। ये दो दो एग्जाम का टीसीएस एग्जाम कंडक्ट कराता है तो लगभग पैटर्न सेम रहेगा। तो अगर आप तैयारी करोगे तो आपका बीएसएससी इंटर लेवल का भी तैयारी हो जाएगा, इधर का भी हो जाएगा, और भी जो एग्जाम का है सबका तैयारी हो जाएगा, ठीक है। देखो स्टार्टिंग से आपको बोले थे कि रीजनिंग बनाओ, रीजनिंग बनाओ, ठीक है। तो अभी देखो क्या है कि, कि तीस नंबर का सिर्फ रीजनिंग रहेगा। तीस नंबर में अगर आप पच्चीस नंबर भी रीजनिंग ले आओगे और इधर मैथ भी अगर तीस नंबर का है, अगर बीस नंबर पच्चीस नंबर भी मैथ में ले आओगे तो फिर आपका सिलेक्शन होने का चांसेस एकदम बढ़ जाएगा। इसलिए तैयारी मन लगा के करो।
बाकी बात धीरे धीरे हम लोग और सब कुछ अपडेट करते रहेंगे, कैसे क्या पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, किस तरह का क्वेश्चन आएगा, कहाँ से आप तैयारी करोगे, सब कुछ आपको धीरे धीरे इस चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे, ठीक है। और ऐसा मत सोचना कि अब रेलवे भी आ गया है, बीएसएससी भी है, तो किसका तैयारी करे, इसका करे कि उसका करे, ऐसा सोचना ही नहीं है। दोनों में पैटर्न सेम क्वेश्चन है। देखो इसमें तीस मैथ है, उसमें भी पच्चीस मैथ है आपका, इसमें तीस रीजनिंग है, उसमें पचास रीजनिंग है, इसमें भी जीके, इसमें भी जीके, और अदर कुछ आपका है नहीं। ऐसा तो नहीं है कि अगर इसमें तीस मैथ पूछ रहा है तो आप कम पढ़ोगे या तीस रीजनिंग पूछ रहा है तो कम पढ़ोगे तो हो जाएगा, नहीं, पढ़ना तो उतना ही पड़ेगा, ठीक है, चाहे जिस तरह से बीएसएससी के लिए पढ़ रहे हो और उतना ही पढ़ना पड़ेगा रेलवे के लिए भी। लेकिन करना क्या है, सिलेबस आपको देखना है। सिलेबस क्या देखना है कि जो पिछले ईयर का पैटर्न है उसको लेके चलना है। तीन दिन रेलवे का घटना चक्र पढ़ो, तीन दिन एसएससी या और कुछ है उस तरह से पढ़ो, मतलब कंबाइन होकर पढ़ो। अगर आप बोलोगे कि उस तरह से रूटीन कुछ बनाने का, तो हम वो भी आपको के साथ शेयर कर देंगे। लेकिन पिछले वीडियो में जो हम रूटीन बनाए हैं उससे आपका अच्छे से तैयारी हो जाएगा। किसी भी चीज़ को नेगलेक्ट लेके मत चलो। मान लो मैथ में आप कमजोर हो तो मैथ के लिए दो घंटा जो डेली देना, वो डेली जब तक एग्जाम नहीं होता देते जाओ, ठीक है, वो आप एग्जाम में जाके अच्छा कर जाओगे। दस क्वेश्चन भी आपका सही हो जाएगा। मान लो आपको जीके में चालीस क्वेश्चन है, रेलवे में तीस क्वेश्चन उधर सही हो जाएगा और पच्चीस क्वेश्चन मैथ्स में, सॉरी रीजनिंग में सही हो जाएगा, तो पच्चीस और तीस पचपन और दस पैंसठ क्वेश्चन अगर आपका सही हो जाता है तो आपका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि नॉर्मलाइज करके सत्तर इकहत्तर sixty eight sixty nine seventy question पे इसका कट ऑफ जाता है। तो सोचो अगर पैंसठ आप रॉ मार्क्स ले आओगे तो पाँच छः तो परसेंट तो बढ़ ही जाएगा नॉर्मलाइज होने में, ठीक है। बाकी बात इसमें भी वही होता है कि अगर हार्ड क्वेश्चन वाले शिफ्ट में हो तो आपको थोड़ा ज़्यादा फायदा है, थोड़ा ईजी वाले में हो तो थोड़ा मुश्किल है। बाकी बात और कुछ भी नहीं है, तैयारी एक जैसा करना मेन है तैयारी करने का, तो तैयारी एक जैसा करना। बीएसएससी और रेलवे दोनों को लेके चलना, क्योंकि सिलेबस दोनों में सेम है। ये मत सोचना कि आप रेलवे का करें या ये इसका करें या उसका करें। दूसरी चीज़, फॉर्म फिल करने में ऐसा नहीं करना कि आज से फॉर्म फिल हो रहा है तो आज ही फॉर्म फिल करना, नहीं, एक दो दिन देख लेना यूट्यूब पे वीडियो या इधर उधर की किस तरह से फॉर्म फिल होता है, कहाँ पे क्या क्या भरा जाता है, ठीक है। तब आप नेट वाले के पास जाना फॉर्म फिल करवाने, अगर आपको फिल करने के लिए नहीं आता है तो। इस बार भी आ, मेरे को लग रहा है कि लाइव फोटो लिया जाएगा, इसमें भी लाइव फोटो लिया जाएगा, ठीक है। तो वो सब गलती मत करना। बहुत सारे लोग जैसे बीएसएससी का फॉर्म फिल करने में बहुत सारा गलती लाइव फोटो में किए या डॉक्यूमेंट अपलोड करने में किए, तो इसमें वो सब गलती मत करना, नहीं तो फालतू का आपका अभी आया वैकेंसी फिर नेक्स्ट ईयर आएगा कि आए नहीं आएगा कोई जानने वाला नहीं है। तैयारी भाई मन लगा के कर लो, ढेर सारा वैकेंसी आने वाला है। हर वैकेंसी का जो तीन सब्जेक्ट है वो एकदम वही रहेगा, जीके जीएस रीजनिंग और मैथ। इस तीन चीज़ को डेली आप पढ़ते रहो। सिर्फ एसएससी के एग्जाम में इंग्लिश पूछ रहा है, अभी एसएससी जीडी का देखो एग्जाम होने वाला है, या एसएससी जीडी का भी फॉर्म आया है फायरमैन का, तो उसमें भी अलग अलग ये है, उसमें भी मैथ है, रीजनिंग है, जीके है और इंग्लिश भी है और हिंदी भी है। अगर आपको हिंदी आता है तो हिंदी बनाओ, इंग्लिश आता है तो इंग्लिश बनाओ। इसलिए फॉर्म फिल करने के लिए मत चूकना। जो भी अगर जिसको एसएससी जीडी में नहीं भी जाना है तो वो फॉर्म फिल करना, क्योंकि अगर आप बिहार से हो तो आपका एग्जाम पटना गया भागलपुर इस लेवल तक में हो जाएगा, तो ज़्यादा दूर जाने का ज़रूरत नहीं है और आप, आपको एक एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है। बाकी बात ध्यान करना, जो भी सर्टिफिकेट आपको जरूरी है उसको आप ध्यान करके रखना, ठीक है। चलो बाय।